हाई फ्रेंड स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल आरे ट्रिक में तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि इस्टाग्राम 3.8 एप डाउनलोड नहीं होड़ा तो इस प्रोब्लम को कैसे फिक्स करें देख सकते हैं दोस्तो यहाँ पर मैं इस्टाग्राम 3.8 एप को डाउनलोड करता हूँ तो यहाँ पर डाउनलोड नहीं होता है बट यहाँ पर यह round होता है लेकिन मेरा इस्टाग्राम 3.8 एप डाउनलोड नहीं होता है तो इसी का solution आज के इस वीडियो में मैं आपको 200% working trick के साथ देने वाला हूँ वीडियो अच्छी लगे तो like, comment जरूर करना और आपने अभी तक आरे trick चैनल को subscribe नहीं किये तो subscribe कर दिजिएगा तो दोस्तो Instagram 3A app download नहीं होता है तो इस problem को fix करने के लिए सबसे easily तरीका है दोस्तो कि आप अपने phone में play store को ढूर लिजिए तो यहाँ पर मैं play store को ढूर लेता हूँ देख सकते हैं यहाँ पर play store मिल चूका है तो अब यहाँ पर हमें इस play store पर long press करके रखना है long press करने के लिए दोस्तो यहाँ पर play store पर touch करके रखना होगा टच करने के बाद दोस्तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें तीन option आएगा जैसे यहाँ पर app info, यहाँ पर remove और यहाँ पर my app तो अब दोस्तो यहाँ पर हमें app info पर click करना है और दोस्तो जैसे हम app info पर click करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें प्ले स्टोर का काफी सारा यहाँ पर इन्फो आएगा तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें इस तरीके से थोरा सा स्क्रॉल डन करके नीचे आना है नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें सबसे पहले number में यहाँ पर हमें मिलेगा storage देख सकते हैं तो अब यहाँ पर हमें storage पर click करना है storage पर click करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर सबसे नीचे में देखेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा catch देख सकते हैं तो अब यहाँ पर हमें इस sketch पर 3 बार tap करना है, यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर tap कर दिया हूँ, अब यहाँ पर मैं tap करता हूँ, अब 3 देख सकते हैं, यहाँ पर 3 बार यहाँ पर मैं type कर दिया हूँ, इस पर 3 बार tap करने के बाद दोस्तों, अब यहाँ से हमें back क करने के बाद दोस्तो अब यहां पर left hand side में यहां पर हम देखेंगे तो यहां पर हमें मिलेगा force stop देख सकते हैं तो अब यहां पर हमें force stop पर click करना है इस पर click करने के बाद दोस्तो यहां पर हमें ok पर click करना है and इस पर tap करने के बात दोस्तो अब यहाँ पर हमें दूसरा सेटिंग क्या करना है यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें right hand side में यहाँ पर हमें मिलेगा clear data देख सकते हैं तो अब यहाँ पर हमें clear data पर click करना है and clear data पर click करने के बात दोस्तो अब यहाँ पर हमें फिर से नीचे में मिलेगा clear catch तो अब यहाँ पर हमें clear catch पर click करना है इस पर click करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर हमें ok पर click करना है ok पर click करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर हमें clear all data पर click करना है एंड उसके बाद यहां पर हमें ok पर click करना है इतना setting यहां पर हमें करना है उसके बाद यहां से मैं back करना है देख सकते हैं यहां से मैं back कर दिया हूँ बैक करने के बाद दोस्तों अब आपको अपने फॉन को नोटिफिकेशन बार को फिर से ओपन करना है तो चलिए यहाँ पर मैं अपने फॉन में नोटिफिकेशन बार को ओपन कर लेता हूँ notification बार open करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा flight mode देख सकते हैं या airplane mode देख सकते हैं यहाँ पर मेरे phone में airplane mode है अगर आपके phone में यहाँ पर flight mode है तो यहाँ पर आपको flight mode या airplane mode में on करना है यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर on कर चुका हूँ and on करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर 5-6 सेकेंड के लिए यहाँ पर airplane mode में on रखना है जब तक यहाँ से आपका internet गाइब न हो जाए तब तक आपको यहाँ पर airplane mode में on रखना है and उसके बाद दोस्तों फिर से आपको इसे off कर देना है देख सकते हैं यहाँ पर मैं airplane mode को off कर दिया हूँ and उसके बाद दोस्तों अब यहाँ से हमें back करना है तो चलिए यहाँ से में back करता हूँ इतना setting करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर हमें play store को open करना है तो चलिए दोस्तो यहाँ पर मैं Play Store open करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा 3A App डानलोड होता है कि नहीं तो यहाँ पर मैं Play Store open किया हूँ और उसके बाद यहाँ पर हमें Search Bar पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर हमें Type कर देना 3A देख सकते हैं यहाँ पर मैं Type किया हूँ 3A तो यहाँ पर आ चुका है 3A App देख सकते हैं तो अब यहाँ पर हमें इस पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं Install करके दिखाता हूँ कि मेरा 3A App इंस्टॉल होता है कि नहीं तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा Instagram 3.8 app install होना start हो चुका है देख सकते हैं यहाँ पर आपके आखों के सामने मैं आपको दिखाया हूँ कि पहले मेरा Instagram 3.8 app डाउनलोड नहीं होता था लेकिन दोस्तों जो ट्रिक मैं apply किया हूँ उसके बाद मेरा Instagram 3.8 app डाउनलोड हो चुका है मैं आपको proof के साथ दिखाया हूँ देख सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप Instagram 3.8 app डाउनलोड नहीं होता है तो आप easily तरीके से इस problem को fix कर सकते हैं आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगें तो लाइक कॉमेंट जरूर करना और आपने अभी तक आरे ट्रिक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दिजिए चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ जब तक के लिए बाइ